हेलो दोस्तो, बोडी बिल्डिंग का नाम सुनो तो सबसे पहले अपने दिमाग में अर्नल्ड शॉर्जनेकर का नाम आ जाता है, पर इंडिया में ऐसे कई बोडी बिल्डर्स है जिने विदेशी लोग भी फॉलो करते हैं, इन बोडी बिल्डर्स ने इंटरनाशनल स्टेच इंडिया का नाम हमेशा रोशन किया है, तो आईए दोस्तो इस वीडियो में जानते हैं उन बोडी बिल्डर्स के बारे में जो पिछले सालों में काफी चर्चा में रहे है आशिस साकरकर इंडिया के एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डरस में से एक है इन्होंने चार बार मिश्टर इंडिया का किताब जीता है साथ ही में ये चार बार फेडरेशन कप विनर Mr. Universe Silver Medalist, European Championship Gold Medalist और Mr. Asia Silver Medalist भी रहे है इन्हें महाराश्टर में शत्रपती अवार्ड से सम्मानित किया गया है बॉबी सिंग एक एक्स नेवी पर्सनल है ये इंडिया के कुछ उम्दा बॉडी बिल्डरों में से है जिन्होंने पिछले कुछ सालों में काफी शोहरत हासिल की है 2015 और 16 में थाइलेंड में हुए World Body Building Championships में इन्होंने Silver और Bronze Medal जीते है अब तक बॉबी सिंग ने 3 Mr. Asia Titles, 5 Mr. World Titles और 12 Mr. India Titles अपने नाम किये है बॉडी बनाने के लिए आप अपने डायेट में क्या खाते है कमेंड में जरूर लिखेगा जादतर लोग चिकन या नौन विच खाने का जवाब देंगे पर हीरा लाल उन बॉडी बिल्डरस में से है जिनों ने अपना बलाड़े शरीर केवल वेजिटेरियन डायेट से बनाया है ये एक बार जुनियर Mr. India और दो बार Mr. India रहे है साथ ही में ये आठ बार पंजाब नैशनल चैंपियन चार बार फेडरेशन कप विनर और एक बार Mr. World Title के हगदार रहे है वरिंदर इंडिया के काफी पॉपुलर बॉडी बिल्डरों में से एक है इन्होंने कई Bollywood movies में भी काम किया है 2009 में इन्होंने Mr. India का टाइटल जीता और उसके बाद Mr. Asia competition में दूसरे स्थान के साथ इन्होंने काफी gold medal भी जीते है ये भी एक pure vegetarian bodybuilder है और इन्होंने खुद Arnold Schwarzenegger ने अपने health products के लिए Asia का brand ambassador बनाया है मुरली कुमार एक ex-Indian army person है इन्होंने 35 साल के उम्र में weight lifting और bodybuilding शुरू की इन्होंने 2012 के Asian bodybuilding championships में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था ये दो बार Mr. Asia और 8 बार Mr. India टाइटल के हगदार रहे है संक्राम इंडिया के most popular bodybuilderों में से एक है ये पूने से है और इक electrical engineer है इन्होंने 2012 और 2014 के WPF World Championship Thailand में दो बार Mr. यूनियर्स का किताब जीता है साथ ही में इन्होंने 6 बार Mr. इंडिया और 5 बार Mr. महाराष्टा का टाइटल जीता है सुहास एक bodybuilderों के family से आते है और bodybuilding इनके jeans में है इन्होंने अपने career में 9 बार Mr. इंडिया टाइटल और 7 बार Mr. महाराष्टा टाइटल जीता है ये एक central railway के employee थे और इन्होंने railway national competitions में goal जीते है सुहास Mr. एशिया जीतने वाले पहले इंडियन है साथ ही में उन्होंने दो बार Mr. Olympia में दूसरा स्थान राफ्ट किया है तो दोस्तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment section में जरूर बताइएगा और हमें subscribe करे, support करे और channel के बारे में सुजाओ जरूर दे धन्यवाद